Hello students, how are you all? I hope you all are fine. So welcome to today's Hindi class. आज की हिंदी की कक्षा में हम आपकी छोटे उ और बड़े ऊ की मात्रा के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो आप लोगों ने पहले छोटे ऊ की मात्रा और बड़े ऊ की मात्रा दोनों मात्राएं सीख ली हैं। तो छोटे ऊ की मात्रा का साउंड होता है उ। क्या होता है? उ। और बड़े ऊ की मात्रा का साउंड होता है ऊ। क्या होता है? ऊ। तो जैसे ही छोटे ऊ की मात्रा को किसी भी अक्षर में जोड़ा जाता है, जैसे कि हम देखते हैं क, क में अगर हम छोटे ऊ की मात्रा जोड़ते हैं तो उसको फटाफट से बोला जाएगा कु, क्योंकि उसमें छोटे ऊ की मात्रा लग गई है और छोटे ऊ की मात्रा का साउंड उ होता है। तो इसलिए जब छोटे ऊ की मात्रा क में जुड़ी तो वो क से कु बन गया। ऐसे ही बड़े ऊ की मात्रा, बड़े ऊ की मात्रा का साउंड होता है ऊ। क्या होता है? ऊ। तो जैसे बड़े ऊ की मात्रा को क में जोड़ा जाएगा तो वो कू बन जाएगा। क्या बन जाएगा? कू, क्योंकि बड़े ऊ की मात्रा को स्ट्रेच करके बोला जाता है तो वो बन गया कू। तो ये होता है दोनों मात्राओं में डिफरेंस। जब तक कि आप इन दोनों मात्राओं के शब्दों को अच्छे से पढ़ेंगे नहीं और लिखेंगे नहीं, सुनेंगे नहीं, तब तक आपको इन दोनों मात्राओं के बीच में डिफरेंस समझ नहीं आएगा। तो चलिए आज हम इन दोनों मात्राओं की प्रैक्टिस करते हैं। दोनों मात्राओं के बीच में डिफरेंस देखेंगे और इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी मात्राएं। तो बच्चों, ये है हमारी छोटे ऊ की मात्रा। छोटे ऊ की मात्रा का साउंड आपको पता ही है, उ। तो चलिए सबसे पहले हमें टॉपिक दिया गया है बोलो और लिखो, यानी कि यहाँ पर जो भी वर्ड्स लिखे गए हैं हमें इन्हें इनकी मात्रा को सुनकर बोलकर पढ़ना है और फिर उसके बाद जो भी उसका साउंड आएगा उसको एज इट इज़ यहाँ पर लिखना है। तो चलिए देखते हैं ये क्या लिखा है। म ध को छोटा उ धु, र। क्या बन जाएगा? मधुर। क्या बनेगा? मधुर। तो आपने इसको पढ़ा और क्या आवाज़ आई? मधुर। तो हमें यही का यही सेम वर्ड यहाँ पर भी लिखना है। तो क्या लिखेंगे हम? म धु र मधुर। तो ऐसे ही आपने ये सारे वर्ड्स मात्रा के साथ पढ़ने हैं, बोलने हैं और देखना है उसमें कौन सी आवाज़ आ रही है। तो फिर उसके बाद उन शब्दों को यहाँ पर सेम लिख देना है। तो ये है हमारा टॉपिक बोलो और लिखो। आगे देखिए, अगला टॉपिक है हमारा मिलाकर लिखो। क्या है? मिलाकर लिखो। तो देखिए, हमें कुछ अक्षर हैं जो अलग-अलग करके दिए गए हैं। तो हमें इन अक्षरों को आपस में जोड़ना है और एक सही शब्द बनाना है। तो चलिए देखिए, क भाग है हमारा जा मू न। तीन अलग-अलग अक्षर दिए गए हैं हमें, जा मू न। तो हमें इन अलग-अलग अक्षरों को जोड़ना है और शब्द बनाना है। तो जा मू न को जोड़कर कौन सा शब्द बनेगा? जामुन। क्या बनेगा? जामुन। तो देखिए लिखते हैं हम, जा मू न। क्या बन गया ये? जामुन। तो ऐसे ही आगे है अगला भाग, ग, ग को छोटा उ गु, ड़, ड़ को छोटी ईड़ी, य, य को आ या। तो ये तीन अलग-अलग अक्षर हैं, आपने इनकी मात्रा के साथ ही इनको पढ़ना है। क को उ लगेगा तो वो गु बन जाएगा, ड़ को ई लगेगी तो वो ड़ी बन जाएगी, य को आ लगेगा तो वो या बन जाएगा। तो ऐसे हमने इन तीनों अक्षरों को एक साथ जोड़ना है। जोड़कर क्या बनेगा? गु ड़ी या गुड़िया। तो ऐसे ही आपने इसको जोड़ना है। स को छोटा उ सु, र को आ रा, ह को बड़ी ई ही, सु रा ही। तीनों को जोड़कर कौन सा शब्द बना? सु, रा, ही, सुराही। क्या बन जाएगा? सुराही। तो ये था हमारा अलग अलग अक्षरों को मिलाकर लिखो। अब देखिए हमें कुछ पिक्चर्स दी गई हैं और हमें उनके नाम भी दिए गए हैं। हमें उन पिक्चर्स के नाम देखने हैं कि ये पिक्चर किस चीज़ की है और उनके नाम यहाँ जो लिखे हैं उनमें से ढूँढने हैं। तो चलिए देखते हैं पहली पिक्चर हमारी क्या है। पहली पिक्चर है हमारी चूहिया। क्या है? चूहिया। तो देखिए इसमें से कहाँ है चूहिया? ये रहा चूहिया। चू ही या चूहिया। क्या बन गया? चूहिया। तो हमने क्या करना है? इसको जहाँ चूहिया लिखा है उसके साथ मैच करना है। तो देखिए इसको हमने इसके साथ मिला दिया। तो बाकी भी आपने इसी तरह से मिलाने हैं। चलिए मैं आपको फटाफट से पिक्चर्स बताती हूँ कि ये कौन सी है। तो ये क्या है? ये है लुटिया। क्या है? लुटिया। तो आप इसमें से लुटिया ढूंढिएगा और उसके साथ मैच कीजिएगा। आगे है, ये क्या है? गुड़िया। क्या है? गुड़िया। अगली पिक्चर है गुझिया। क्या है? गुझिया। गुझिया के बाद नेक्स्ट पिक्चर है हमारी बुढ़िया। क्या है? बुढ़िया। बुढ़िया के बाद लास्ट है, ये क्या है? गुलाब जामुन। क्या है? गुलाब जामुन। तो आप इन सब के नाम यहाँ सर्च कीजिएगा और उनके साथ मैच कीजिएगा। छोटे ऊ की मात्रा के बाद अब देखिए, ये है हमारी बड़े ऊ की मात्रा। बड़े ऊ की मात्रा का साउंड क्या होता है? ऊ। क्या होता है? ऊ। तो चलिए देखिए इसमें क्या दिया गया है हमें पहला प्रश्न। चित्रों को।
उनके नाम से मिलाइए। चित्रों को उनके नाम से मिलाइए, जैसा कि हमने छोटे ऊ की मात्रा में किया था। हमें यहाँ पर पिक्चर्स दी गई हैं और यहाँ पर नाम दिए गए हैं। हमें इन पिक्चर्स के नाम देखने हैं कि क्या है और इसमें ढूँढने हैं और फिर उसके साथ मैच करना है। तो पहली पिक्चर है हमारी, ये क्या है? आलू। क्या है? आलू। तो देखिए इसमें आलू कहाँ लिखा है? कहाँ लिखा है? कहाँ लिखा है? ये रहा। तो हमने इसको आलू के साथ मैच कर दिया। आगे देखिए, अगली पिक्चर है हमारी तराजू। क्या है? तराजू। तराजू जहाँ भी लिखा होगा आपने उसको उसमें से सर्च करना है और मैच करना है। अगली पिक्चर है चूहा। क्या है? चूहा। चूहा के बाद है, ये क्या है? क्या है ये? जूता। क्या है? जूता। तो आपने जूता भी यहाँ लिखा हुआ है, इसमें से देखना है और मैच करना है। जूता के बाद अगली पिक्चर है हमारी, ये क्या है? तरबूज। क्या है? तरबूज। खाते हैं ना आप तरबूज, यानी कि वाटरमेलन। अब देखिए अगला है, ये क्या है? फ्लावर है ना? फ्लावर को हिंदी में क्या बोलते हैं? फूल। तो ये है फूल। तो आपने इसमें से इन पिक्चर्स के नेम सर्च करने हैं और मैच करना है। आगे देखिए, अगला प्रश्न है, ऊ की मात्रा वाले शब्द लिखिए। तो यहाँ आपको बड़े ऊ की मात्रा वाले दो शब्द दिए गए हैं। आपको एग्जाम्पल दिया गया है कि आपको इस तरह से बड़े ऊ की मात्रा वाले शब्द लिखने हैं। जैसे कि पहला शब्द है हमारा का लू कालू। क्या है? कालू। आगे है आ लू आलू। तो ऐसे ही आपने जिन भी शब्दों में बड़े ऊ की मात्रा लगती है आपने वो शब्द यहाँ पर लिखने हैं। तो ये शब्द आप अपने आप से लिखेंगे।
आगे है प्रश्न तीन, चित्र देखकर वाक्य पूरे कीजिए। कि यहाँ पर हमें कुछ पिक्चर्स दी गई हैं और उन पिक्चर्स के नेम हमें यहाँ पर लिखने हैं, जिससे कि हमारा ये वाक्य कंप्लीट हो जाएगा। तो देखिए, पहली पिक्चर क्या है? फूल। क्या है? फूल। तो हम यहाँ पर लिखेंगे फूल। को बड़े ऊ की मात्रा ल, क्या बन गया? फूल। तो वाक्य क्या बन जाएगा? फूल खिल गया। फूल खिल गया, बन गई ना एक लाइन, एक वाक्य। तो ऐसे ही बाकी पिक्चर्स भी हमें दी गई हैं। अगर हम इनके नेम यहाँ फिल करेंगे तो ये एक वाक्य बन जाएगा। तो आगे है, दिए गए शब्दों में ऊ की मात्रा सही जगह पर लगाकर खाली स्थान पर शब्द लिखिए। देखिए, हमें यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, लेकिन इनमें बड़े ऊ की मात्रा जो है वो मिसिंग है। लेकिन जहाँ जहाँ वो मात्रा लगेगी उसके नीचे हमें अंडरलाइन की गई है। तो हमें क्या करना है, इन अक्षरों के नीचे बड़े ऊ की मात्रा लगानी है और शब्द बनाना है। तो देखिए, त राज, ज के नीचे आएगी ना मात्रा, तो लगा के देखते हैं क्या बनेगा। त रा ज, ज को बड़े ऊ की मात्रा, क्या बन गया? तराजू। क्या बन गया? तराजू। तो ऐसे ही इन सभी अक्षरों पर आपने बड़े ऊ की मात्रा लगानी है और इन शब्दों को मात्रा के साथ कंप्लीट करना है ताकि इनकी कोई सेंस बन पाए, इनका कोई मतलब बन पाए। तो चलिए अब आप लोग इन दोनों वर्कशीट्स की प्रैक्टिस कीजिए और इसको कंप्लीट कीजिए। तो बच्चों, ये थी हमारी छोटे ऊ और बड़े ऊ की मात्रा की वर्कशीट्स। हमने दोनों मात्राओं के अलग-अलग प्रश्नोत्तरों को किया, उनके अलग-अलग टॉपिक्स को किया ताकि आपको अच्छे से समझ आ सके। तो छोटे ऊ की मात्रा को अलग से किया, बड़े ऊ की मात्रा को अलग से किया और आपको दोनों में डिफरेंस भी समझ आ गया होगा। तो चलिए अब आपको इन सभी मात्राओं की अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। पहले हमने छोटी ई और बड़ी ई की मात्रा के बारे में पढ़ा था, आज हमने छोटे उ और बड़े ऊ के बारे में पढ़ा है। तो आई होप आप सब लोगों को बिल्कुल अच्छे से समझ आ गई होंगी। तो चलिए इन वर्कशीट्स की आप अपने आप से लिखकर प्रैक्टिस कीजिए ताकि आप दोनों मात्राओं को अच्छे से सीख सकें। I hope you all like the video. Thank you so much. Bye bye.